Hello friends, welcome back to my channel. जैसे कि आप थंबनेल से समझ ही गए होंगे कि आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी नई kitchen के लिए जो मैंने ख़रीदारी की है उसका हॉल। तो ये पार्ट वन है इस वीडियो का, पार्ट टू मैं जल्दी लेकर आऊँगी आप सबके लिए, जिसमें मैं बताऊँगी कि मैंने और क्या-क्या अपनी नई kitchen के लिए ख़रीदा है। तो यहाँ जितने भी products मैं मेंशन करने वाली हूँ इस, इन सब के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर सेम नहीं तो सिमिलर products की लिंक ज़रूर दे दूँगी। तो आइए बिना देर किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप सब जानते हैं, सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ती है बेसिक बर्तनों की, जिनमें हम खाना खाते हैं या पानी पीते हैं, जैसे कि प्लेट्स, कटोरियाँ, ग्लासेस, चम्मच, फोक वगैरह, कुछ हलवा प्लेट्स, कुछ छोटी प्लेट्स और कुछ थालियाँ मैंने अपनी kitchen के लिए ली है। और ये है कुछ स्टील के बेसिक यूटेंसिल्स जो हर kitchen में ज़रूरी होते हैं और हर किसी को अपनी नई kitchen में लेने ही पड़ते हैं। इनके अलावा मैंने ली है ये छन्नी जो चाय छानने के काम आती है। तो मैंने ये दो तरह की ली है, एक राउंड वाली और एक फ़नल शेप की। तो एटलीस्ट दो छन्नी तो आपको kitchen में रखनी ही चाहिए, अगर हो सके तो एक स्टील वाली भी रखें, ताकि कभी अगर आप मलाई से घी वगैरह निकालते हो तो स्टील वाली छन्नी से अगर आप बिल्कुल गर्म चीज़ें छान लेते हो तो उसका कोई नुकसान नहीं होता। इसके अलावा हमें चाहिए होता है एक मॉर्टल पेस्टल का सेट इस तरह से, जिससे हम किसी भी छोटी-मोटी चीज़ को कूटते हैं, जैसे लौंग, इलायची या अदरक वगैरह कूटनी हो तो ये मार्बल स्टोन में भी अवेलेबल होता है, या आप इसे एल्यूमिनियम या किसी और मेटल में भी ले सकते हो, पर मैंने यहाँ पे stainless steel का प्रीफर किया है। ये तोरल ब्रांड का है और ये बहुत ही अच्छी फ़ाइन क्वालिटी का स्टील है। अगर ऑनलाइन ये प्रोडक्ट अवेलेबल होगा तो इसके लिंक मैं ज़रूर दूंगी। इसके अलावा मैंने लिए हैं कुछ और tools अपनी kitchen के लिए। तो सबसे पहला जो मैंने लिया है वो है ये स्पून रेस्ट। ये होम सेंटर ब्रांड का है, ये मैंने ऑनलाइन मंगवाया था। आपको लोकल बर्तन की दुकान पे भी मिल सकता है क्योंकि ये stainless steel का है। और बहुत सारे डिज़ाइंस के और मटेरियल के स्पून रेस्ट आजकल अवेलेबल है, आप सिरेमिक में भी चेक कर सकते हो, पर मुझे stainless steel ड्यूरेबिलिटी की वजह से चाहिए था तो मैंने स्टील में इसे लिया है। इसके अलावा और tools जैसे कि एक सीज़र kitchen में कंपलसरी होती है, जैसे दूध के पैकेट वगैरह काटने हो आपको या ग्रीन वेजेस काटनी हो तो एक सीज़र हैंडी होनी ज़रूरी है। इसके अलावा लिए मैंने ये दो टर्नर, एक बिग साइज़ में और एक छोटे साइज़ में। ये जो छोटा वाला है ये परांठे वगैरह जब हम बनाते हैं तो उनको टर्न करने के काम आता है, और ये जो बड़ा वाला है ये यूजुअली जब हम हलवा बना रहे हों या ऐसे कुछ कर रहे हो तो ये बड़े वाला जो पलटा जिसे हम कहते हैं ये यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ सर्विंग स्पून्स, छोटी बड़ी और गोल करछी जो दाल सर्व करने के लिए यूज़ आती है, ये मैंने अपनी kitchen के लिए है। इस करछी की स्पेशल बात ये है कि इसके पीछे का जो एज है ये इस तरह से मुड़ा हुआ है, जिससे कि अगर आप किसी बड़े बर्तन में इस कड़छी को रखते हो तो वो सिंक नहीं होगी तरी के अंदर और आप इसे अटका सकते हो बर्तन के बॉर्डर पे। ये है एक राइस सर्विंग स्पून और ये तेल से जब आप कोई चीज़ें डीप फ्राई करते हो, पूरी वगैरह तलनी हो, पकौड़े तलने हो, तो इसके लिए इस तरह की एक जो सीव है ये मैंने ली है। इसे हम झर कहते हैं। तो ये मैंने बड़े साइज़ में ली है, मल्टीपर्पज़, ताकि ये वेरियस कामों में मैं यूज़ कर सकूँ। इसके अलावा मैंने अपने किचन के लिए लिया है एक ये बॉटल ओपनर। आप कोई भी वैरायटी का सॉस लेकर आते हो, विनेगर वगैरह की कुछ बॉटल्स है, कोल्ड ड्रिंक्स है, जो कुछ भी जिस भी तरह की बॉटल आपको ओपन करनी हो तो ये हैंडी होता है किचन में। और मैंने लिया है ये लेमन स्क्वीज़र। प्लास्टिक में, एल्यूमिनियम में बहुत सारे स्क्वीज़र मार्केट में इजीली अवेलेबल होते हैं, बट ये वाला जो है ये है stainless steel का बना हुआ। मेरे पास पहले मेरी पुराने किचन में एक एल्यूमिनियम का था, उस पर वाइट वाइट से स्पॉट दाग हो जाते थे नींबू के, जो कि देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते थे और कितनी बार भी उन्हें साफ़ कर लो वो साफ़ ही नहीं होते थे। इसलिए इस बार मैंने ये स्टील का प्रीफर किया है। हालांकि ये थोड़ा महंगा है, लेकिन वन टाइम लेना होता है तो बढ़िया चीज़ ही लेनी चाहिए अपनी किचन के लिए। और मैंने लिया है ये पोटैटो मैशर, जो अगर आपको पाव भाजी बनानी हो, आलू के परांठे बनाने हो तो आलू को मैश करने में हैंडी होता है। और ये एक और टोंजस का सेट है मेरे पास, जो पापड़ वगैरह तलने हो, फ्राई करने हो तो काम आता है। और ये लाइटर। तो ये है बेसिक tools जो हर किचन में होने ही चाहिए। हर बिगिनर को कम से कम इतनी tools तो अपने किचन में लेने ही चाहिए। इसके अलावा जो चीज़ें मैंने ली है अपनी किचन के लिए वो है चॉपिंग रिलेटेड चीज़ें। हम सब्ज़ी बनाने के लिए सब्जियां काटते हैं तभी हम उन्हें पकाते हैं, तो उसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है ये चॉपिंग बोर्ड। तो ये एक stainless steel का चॉपिंग बोर्ड है। बहुत सारे प्लास्टिक के और लकड़ी के चॉपिंग बोर्ड्स मार्केट में और ऑनलाइन इजीली अवेलेबल है, बट क्योंकि ड्यूरेबिलिटी मुझे चाहिए होती है और हाइजीन भी, इसीलिए मैंने ये स्टील वाला प्रीफर किया। इसके अलावा जो चीज़ें इसके साथ चाहिए वो है पीलर और नाइफ। तो अपने सेट में सबसे पहले मैंने लिया है ये एक पीलर, ये भी कंप्लीट स्टील मटेरियल का है। ये जापानीज़ ब्रांड कई का है। तो इसके तीन products मैंने लिए हैं। ये फेमस है अपनी शार्पनेस के लिए। तो ये एक पीलर और दो knives का सेट है। तो ये जो पीलर है ये मैंने लोकल मार्केट से लिया था और दो knives मैंने मंगवाए थे ऑनलाइन amazon से। तो ये जो कई ब्रांड है इनके knives और पीलर्स बहुत शार्प होते हैं, बहुत ड्यूरेबल होते हैं और और इस शार्पनेस की वजह से ये ब्रांड इतना फेमस है। तो कई के knives आप ज़रूर ट्राई करें। इनके नेल कटर्स भी अवेलेबल है, थोड़े से महंगे होते हैं पर सच में क्वालिटी है।
इसके अलावा मैंने amazon से, जो amazon का ब्रांड है सोलिमो, उसका ये नाइफ़ सेट मंगवाया है अपनी kitchen के लिए। तो इसमें ये चार का सेट आया है, जिसमें से ये तीन knives हैं और एक है ये नाइफ़ शार्पनर। तो ये भी डेली बेसिस पे kitchen में काम आने वाली कुछ चीज़ें हैं जो kitchen Beginner को लेनी ही चाहिए और मैंने भी अपनी new kitchen के लिए ली है। तो आइए बढ़ते हैं अब cookware कलेक्शन की ओर। तो जो बेसिक cookware आपको अपने kitchen में रखने चाहिए वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इनके अलावा आप एक्स्ट्रा भी रख सकते हैं और ब्रांड और क्वालिटी चॉइस वो आप पर डिपेंड करता है। जो मेरे पास है, जो कलेक्शन मेरी है, मैं बस वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने ये लिया है एक चाय का टोपिया या saucepan हम कह सकते हैं। ये अल, alda ब्रांड का ट्राईप्लाई एल्यूमिनियम कोर का 14 सेंटीमीटर का stainless steel saucepan है विथ lid. ये मैंने ऑनलाइन मंगवाया था, इसकी लिंक भी मैं आपको दे दूँगी। ये बहुत ही हैवी और ड्यूरेबल है, अच्छी क्वालिटी का है और इसे क्लीन करना भी बहुत ही इजी है। दूसरा जो मैंने लिया है वो है ये पॉट, milk pot है ये। ये थ्री लीटर कैपेसिटी का है, ये भी ट्राईप्लाई stainless steel का बना हुआ है। ये मैंने ऑनलाइन ही मंगवाया था। ये विनोद ब्रांड का थ्री लीटर कैपेसिटी का milk pot है। ये भी विथ lid अवेलेबल था, इसकी lid पे भी ब्रांड का नाम लिखा हुआ है। और ये जो पॉट है इसके हैंडल्स पे भी विनोद ब्रांड, आप ये देख सकते हैं, विनोद ब्रांड का नेम टैग है। और ये बहुत ही हैवी वेट, बहुत ही ड्यूरेबल और बहुत ही फाइन क्वालिटी स्टील से बना हुआ है। इसको यूज़ करना और क्लीन करना बहुत ही इजी है। तो ये मैं रेगुलर बेसिस पे अपना kitchen में मिल्क बॉईल करने के लिए या राइस कुकिंग के लिए या खीर वगैरह बनाने के लिए यूज़ करती हूँ और इसमें मुझे अब तक कोई दिक्कत नहीं आई है। तो आप भी इस cookware को ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने विनोद ब्रांड का ही stainless steel का थ्री लीटर का कुकर लिया है अपनी kitchen के लिए। हर इंडियन kitchen में कुकर तो एक कंपलसरी चीज़ होती है जिसके बिना हमारा काम ही नहीं चलता है। पर ये कुकर मैंने ऑनलाइन नहीं लिया, ये लोकल मार्केट से लिया। हालांकि ये ऑनलाइन अवेलेबल है, पर मैंने जानबूझ के लोकल मार्केट से लिया क्योंकि मुझे पता होना चाहिए कि ये कौन से शॉप पे मिलता है। क्योंकि कुकर के साथ अक्सर ये होता है कि इसका जो अंदर का रबड़ है ये लूज़ हो जाता है या इसकी वाल्व या इसकी सीटी वगैरह चाहिए होती है। तो अगर आप लोकल शॉप से ऐसी चीज़ें लो तो इनको रिप्लेस करना बाद में इजी हो जाता है। ऑनलाइन मंगवाने पे हमें पता नहीं चलता कि ये हमारे आसपास ये चीज़ें मिलेगी या नहीं, और फ्यूचर में जब हम लॉन्ग टर्म की सोचें तो हमें ये सब सोचकर चलना पड़ता है। इसी रीज़न से मैंने इसे लोकल मार्केट से परचेज़ किया। तो इसमें आप देख सकते हैं रबड़ की जगह सिलिकॉन की रिंग होती है, ये ब्लू कलर की, जिसकी वजह से ये ज़्यादा आसानी से एक्सपांड या श्रिंक नहीं होती, बल्कि अपनी साइज़ पे इंटैक्ट रहती है। और स्टील का कुकर होने की वजह से ये जो इसकी lid है ये भी एक्सपांड नहीं होती और बार बार में कुकर से लीकेज वगैरह की प्रॉब्लम कम आती है। और ये भी ट्राई प्लाई बेस के साथ है जो इवनली हीट होता है और खाना इसमें कम जलता है। तो ये देखिए, ये भी ट्राई प्लाई stainless steel का बेस है इसका। ये भी विनोद ब्रांड का ही है। अब आप सोचोगे कि मैंने सारे ट्राई प्लाई बर्तन क्यों लिए और विनोद ब्रांड ही मैंने क्यों प्रीफर किया, क्योंकि विनोद एक जाना माना ब्रांड है जो आज के टाइम में शायद घर घर में यूज़ होता है। जो भी हेल्थ कॉन्शियस है, जो एल्यूमिनियम को अवॉइड करते हैं अपनी किचन में, वो stainless steel के बर्तन लेना ही प्रीफर करते हैं। और अगर अगर हम लॉन्ग रन की और ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो ट्राई प्लाई cookware जो है वो काफ़ी ड्यूरेबल और बेस्ट क्वालिटी के होते हैं। तो इसकी lid को एडजस्ट करने करने के लिए इसके ऊपर एरो मार्क्स दी हुई है, जिनको आप आपस में मैच करके फिर ढक्कन को रोटेट करते हो तो ये इस तरह से बंद हो जाता है। और ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी का और बहुत ही फाइन pressure cooker है। ये भी थ्री लीटर कैपेसिटी का है, Vinod intelligent cookware platinum category का है ये। तो आप इसे amazon फ्लिपकार्ट पे भी चेक कर सकते हो, ये इजीली अवेलेबल है। हल्का सा महंगा है बट वर्थ दी प्राइस है। किसी भी एल्यूमिनियम कुकर से ये मच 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 बेटर है। तो अगला जो cookware कलेक्शन है वो है ये कढ़ाई और ये frypan का एक सेट। तो ये मंगवाए तो मैंने अलग अलग है, लेकिन ये आपको सेट पे भी, सेट में भी इजीली मिल जाएंगे। ये दोनों सेम डायमीटर के हैं और एक कॉमन lid इन पे आ जाती है। ये भी विनोद ब्रांड के ही ट्राई प्लाई cookware है। तो ये एक कढ़ाई है विथ lid और इसी डायमीटर का है ये एक saucepan या frypan, जिस पे हम इस तरह से ये lid दोनों पे कॉमन हम शेयर करके ढक सकते हैं। तो ये भी दोनों ट्राई प्लाई हैवी बेस के cookware है विनोद ब्रांड के। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है विनोद की तरफ से, ये मेरा पर्सनल व्यू और पर्सनल चॉइस है। अगर आप चाहें तो अपनी किचन के लिए ये ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये कुछ बेसिक cookware है जो मैंने आपके साथ शेयर किए, जो हर न्यू बिगिनर के लिए इम्पॉर्टेंट है, उनकी किचन में होने ही चाहिए। इसके अलावा जो एक और चीज़ cookware में आपको लेनी चाहिए वो है एक कैसरोल। ये आप खाना बनाने के बाद उसे गर्म रखने के लिए या फिर चपाती बॉक्स की तरह आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह का एक बाउल होना चाहिए आपके पास जिसे आप आटा गूंथने के लिए यूज़ कर सकते हो, या फिर कोई कोई भी मिक्सिंग नीडिंग का वर्क करना हो जिस भी तरह का, वो आप ऐसे एक बाउल में कर सकते हो। तो ये कुछ cookware कलेक्शन है। इनके अलावा छोटे मोटे और बर्तन आप ले सकते हो, जैसे कि एक लोटा, एक जग, ये हैंडी हो आपके किचन में तो आपकी हेल्प हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो और अगर आपको इससे कोई हेल्प हुई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जो भी अपनी नई किचन को सेटअप करना चाहते हैं या न्यूली मैरिड है, उनकी हेल्प होगी। So thank you for watching, be happy, keep smiling, tata, bye bye.